Welcome dear student, zoology with ANKITA Ma'am YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। तो स्टूडेंट, आज हम बात करेंगे महाराजा गंगा सिंह यूनिवर्सिटी की जो सेमेस्टर परीक्षा हुई है बीएससी फर्स्ट ईयर की जूलॉजी की, उसके आंसर की पर हम बात करेंगे क्या क्या उत्तर जो है वो प्रश्नों के रहने वाले हैं। तो स्टूडेंट, पहला प्रश्न है हमारा, एक कोशिकीय यूकैरियोट्स किस समूह के अंतर्गत आते हैं? तो वो आते हैं प्रोटिस्टा के अंतर्गत। एक कोशिकीय यूकैरियोट्स जो होते हैं वो किसमें आते हैं? Protista, A number option. Osmoregulation paramecium में होता है तो वो होता है कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल यानी कि संकुचनशील धानी के द्वारा। ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही उत्तर रहेगा। अगला प्रश्न है आपका, हाँ, पैरामीशियम में केंद्रक मिलते हैं तो दो मिलते हैं, एक तो मैक्रोन्यूक्लियस और एक माइक्रोन्यूक्लियस। पैरामीशियम में ऑटोटोमी तथा कंजुगेशन दोनों लैंगिक सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कहलाते हैं। क्यों, यानी कि इसका रीज़न क्या है? क्योंकि इनमें क्या होता है, जीन रिकॉम्बिनेशन होता है, इस कारण जीन संयोजन के कारण ये क्या कहलाते हैं, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की श्रेणी में आते हैं। तो इसका ऑप्शन रहेगा बी सही। प्रश्न नंबर पाँच, पांचवा प्रश्न है आपका, which larva stage of Fasciola moves freely in water in search of primary host, यानी कि प्राथमिक परपोषी की सर्च के अंदर कौन सा लार्वा जो है वो पानी के अंदर फेशियोला का स्वतंत्र तैरता रहता है? तो वो लार्वा स्टेज है student miracidium. Option number B जो है वो इसका सही रहेगा। अगला प्रश्न है आपका, how are coral reef made. Coral reef made जो है वो किससे बनती है? कोरल रीफ जो है इसका निर्माण किससे होता है? तो वो होता है स्टूडेंट छोटे जीवित पॉलिप के, के द्वारा होता है। तो इसका सही ऑप्शन क्या रहेगा? हाँ, छोटी जीवित पॉलिप, यानी कि ऑप्शन नंबर ए जो है वो इसका सही उत्तर रहेगा। अगला प्रश्न है हमारा, ल्यूकोसिनेलिया के अंदर जो फ्लैजिलेटेड लार्वा है वो क्या कहलाता है? ल्यूकोसिनेलिया का फ्लैजिलेटेड लार्वा पैरेन्काइमुला कहलाता है। ऑप्शन नंबर डी सही रहेगा। एनिमेलिया तथा पादप के बीच की कड़ी है युगलिना, क्योंकि ये ऑटोट्रोफिक होती है, प्रकाश संश्लेषण भी कर सकती है अगर इसको प्रकाश मिले, क्योंकि इसके अंदर क्लोरोफिल पाया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है आपका, फेशियोला का प्राथमिक परपोषी है, प्राइमरी होस्ट जो है वो भेड़ है, भेड़ की लीवर के अंदर ये रहता है। नेक्स्ट है, फीताकृमि अपने परपोषी से पोषण प्राप्त करता है। फीताकृमि बात करें तो टीनिया सोलियम की, तो टीनिया सोलियम के अंदर क्या खास बात है कि ये मनुष्य की आंत के अंदर रहता है, तो वहाँ से पचा पचाया भोजन डायरेक्टली एब्जॉर्ब कर लेता है अपने टेग्यूमेंट के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर सी जो है वो इसका क्या रहेगा, सही रहेगा, एब्जॉर्बिंग थ्रू इंटेग्यूमेंट। प्रश्न नंबर दस, दसवां प्रश्न है, सुविकसित तंत्रिका तंत्र व इंद्रियाँ निम्न में से किस वर्ग में पाई जाती है? प्रश्न नंबर ग्यारह। तो मैं बात करूँ, सबसे पहला है सिलिएटा, तो इसमें तो नहीं पाई जाएगी क्योंकि सिलिएटा जो है वो प्रोटोजोआ का ग्रुप है, तो प्रोटोजोआ में तो इतना सिस्टम हो ही नहीं सकता क्योंकि यूनिसेलुलर है। इसके बाद में ये तीनों ट्रबिलेरिया, ट्रेमेटोडा और सेस्टोडा सारे के सारे प्लेटी हेलमिन्थीस है। तो सबसे डेवलप अगर बात करें तो सी नंबर सेस्टोडा है, तो इसलिए उत्तर रहेगा सी। प्रश्न नंबर बारह, oncosphere larva belong to. Oncosphere larva जो है वो किसका है, किसमें पाया जाता है? टीनिया सोलियम के अंदर पाया जाता है। ऑप्शन नंबर ए सही रहेगा। प्रश्न नंबर तेरह, घोड़े के नाल की यानी कि हॉर्स शो शेप की जो कोरल रीफ है वो क्या कहलाती है? वो कहलाती है atoll. Option number B. Medusa एक सिलेंट्रेट की अवस्था है लैंगिक यानी कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करती है, तो ये क्या है? एक सेक्सुअल जॉइड है। प्रश्न नंबर पंद्रह, पंद्रहवा प्रश्न है, टीनिया सोलियम की ब्लेडर वर्म अवस्था इसके परपोषी में मिलती है, तो प्राइमरी होस्ट को संक्रमित करती है, तो ये किसमें पाई जाती है? प्राइमरी होस्ट में। ड्रेकनकुलस मेडिनेंसिस का मध्यस्थ परपोषी है, इंटरमीडिएट होस्ट है, तो वो क्या है? साइक्लोप्स। ऑप्शन नंबर डी सही रहेगा। प्रश्न नंबर सत्रह, ओरिलिया है, ओरिलिया में निमेटोसाइट सेल पाई जाती है, उनसे वो अपने समुद्र के छोटे छोटे जीवों को मार के खाता है, तो मांसाहारी नेचर है। ऑप्शन नंबर बी जो है वो सही रहेगा, कार्निवर्स होते ही हैं। वुचरेरिया ब्रेंकोफ्टाई ट्रांसमिटेड बाय, किसके द्वारा जो है वुचरेरिया ब्रेंकोफ्टाई संक्रमित संचरित होता है? तो क्यूलेक्स मच्छर के द्वारा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी सही रहेगा। प्रश्न नंबर उन्नीस, टीनिया सोलियम के सिर वाला भाग क्या कहलाता है? स्कोलेक्स कहलाता है, तो ऑप्शन रहेगा डी सही। पिन वर्म मुख्य रूप से शरीर में कहाँ पाए जाते हैं? तो इंटेस्टाइन वाले भाग में पाए जाते हैं, कोलन तथा रेक्टम, जो ऑप्शन नंबर बी जो है वो सही रहेगा। टीनिया का छह हुक वाला एम्ब्रियो क्या कहलाता है? ओंकोस्फीयर कहलाता है, ऑप्शन नंबर ए सही रहेगा। रूपात्मक विभेदन प्रक्रिया जो नर व मादा लिंग में कहलाती है, यानी कि नर और मादा को अलग अलग बताने वाली जो विभेदन अवस्था है वो क्या कहलाती है? वो कहलाती है sexual dimorphism. A number option जो है वो सही रहेगा। प्रश्न नंबर तेईस, उत्सर्जी अंग एस्केरिस में कौन सा है? तो वो होती है रेनेटिक ग्लैंड, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी सही है। फाइलेरिया रोग, फाइलेरिया बोले तो एलिफेंटेसिस या हाथी पांव रोग किसके द्वारा होता है? वुचरेरिया ब्रेंकोफ्टाई, जो कि क्या है? निमेटोड है, निमेटोडा का वर्म है। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है एपोलाइसिस, बहुत ही शानदार प्रश्न है। एपोलाइसिस किसे कहते हैं? देखिए मैंने आपको बताया था जो टीनिया सोलियम होता है वो क्या करता है, अपने प्रोग्लोटिड यानी कि अपने देह खंड को कुछ समय के बाद में त्यागने की नेचर रखता है, प्रवृत्ति रखता है, जिसको क्या बोलते हैं? एपोलाइसिस बोलते हैं। तो ये किस में होएगा? टीनिया के अंदर। ऑप्शन नंबर क्या है? ए सही है। सी पेन यानी कि समुद्री पेन किसको कहते हैं? पेनेटुला को कहते हैं।
प्रश्न नंबर सत्ताईस, zoological name of thread worm, धागे कर्मी या पिन कर्मी का जो जूलॉजिकल नेम है वो है एंटेरोबियस। ए नंबर ऑप्शन जो है वो सही रहेगा। प्रश्न नंबर अट्ठाईस, टीनिया जो है वो रेस्पिरेशन करता है, कैसा करता है? एनारोबिक अवायवीय श्वसन करता है, क्योंकि मनुष्य की आंत के अंदर, इंटेस्टाइन के अंदर रहता है, तो कैसा रेस्पिरेशन करेगा? अवायवीय रूप से श्वसन करेगा। ऑप्शन नंबर सी जो है वो इसका सही रहेगा। प्रश्न नंबर उनतीस, जीव विज्ञान की वह शाखा जिसमें जानवरों को वर्गीकृत किया जाता है, टैक्सोनॉमी या फिर क्या कहलाती है, वर्गीकृत कहलाती है, तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो इसका सही रहेगा। प्रश्न नंबर तीस, तीसवां प्रश्न है, प्रोटोजोआ के वर्गीकरण का आधार है। आधार क्या है प्रोटोजोआ के वर्गीकरण का? गमनांग है। इसके जो लोकोमोशनरी ऑर्गन है वो इसके क्लासिफिकेशन का बेस है। प्रश्न नंबर इकतीस, ट्रिपेनोसोमा किसमें आता है? तो ट्रिपेनोसोमा में कशाब या फ्लैजिला पाई जाती है, तो किसमें आएगा? मेस्टिगोफोरा, यानी कि ये प्रोटोजोआ के मेस्टिगोफोरा क्लास के अंदर आता है। स्पंज के लिए सही बात है, तो स्पंज अगर मैं आपको बताऊं, ये समुद्र हो गया और ये समुद्र के अंदर ये स्पंज है, तो स्पंज का ये ऊपर है, यहाँ पर एक पोर पाया जाता है जिसको हम बोलते हैं ओस्कुलम। इससे वाटर स्ट्रीम जलधारा बाहर निकलती है और बॉडी पर असंख्य छिद्र पाए जाते हैं जिससे जलधारा क्या होती है, अंदर प्रवेश करती है। तो कहने का मतलब अंदर आने के लिए तो बहुत सारी छिद्र हो गए, यानी कि माउथ के तौर पर तो बहुत सारे छिद्र हो गए, लेकिन जल को बाहर जाने के लिए, निकास के लिए एक ही छिद्र है। तो इसका सही उत्तर क्या रहेगा? असंख्य मुख एक निकास, ऑप्शन नंबर बी सही रहेगा। प्रश्न नंबर तैंतीस, वीनस के फूलों की टोकरी किसको कहा जाता है? यूप्लेक्टेला को। अगला प्रश्न है, जंतु जिसमें श्वसन, उत्सर्जन व परिसंचरण संरचना नहीं पाई जाती, तो इसका ऑप्शन रहेगा सी, सॉरी ए, ए ऑप्शन जो है वो सही रहेगा, क्योंकि स्पंज जो है उसमें सारा काम कैनाल सिस्टम के द्वारा होता है, तो बाकी तंत्र इसमें नहीं पाए जाएंगे। ऑप्शन नंबर, प्रश्न नंबर पैंतीस, स्पंजों में सभी नाल तंत्र के अंदर कौन सा चैम्बर है, जैसे जो कॉमन है, किसी भी प्रकार का कैनाल सिस्टम हो लेकिन वो चैम्बर सब में पाया जाएगा, ऐसा चैम्बर कहलाता है पैरागैस्ट्रिक गुहा, यानी कि डी नंबर ऑप्शन सही। Aurelia generally is known as, Aurelia का और नाम क्या है? मुँह, ओरेलिया को जेलीफिश भी बोला जाता है, तो इसका सही उत्तर क्या होगा? जेलीफिश। अगला प्रश्न है, सिलेंट्रेटा प्राणियों के जीवन वर्त हेतु उपयुक्त शब्दावली, इसमें क्या पाई जाती है? पॉलीमॉर्फिज्म, बहुरूपता पाई जाती है, तो सही उत्तर क्या होगा? ए नंबर पॉलीमॉर्फिज्म। सिलेंट्रेटा में जो फ्रेश वाटर पॉलिप होता है, प्रश्न नंबर अड़तीस, वो क्या कहलाता है? वो कहलाता है हाइड्रा, फ्रेश वाटर पॉलिप है।
अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर थर्टी नाइन, दंश कोशिका या निमेटोसाइट्स का यूज किसमें होता है? तो ये जो सिलेंट्रेंटा के जो प्राणी होते हैं उनको डिफेंस के लिए मिली होती है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी रक्षा सही रहेगा। प्रश्न नंबर चालीस, चालीसवां प्रश्न है सिलेंट्रेंटा की लार्वा स्टेज। तो सिलेंट्रेंटा की जो लार्वा स्टेज होती है वो कौन सी होती है? प्लेनुला लार्वा स्टेज रहती है। तो ये थे आपके चालीस क्वेश्चन जो महाराजा गंगा सिंह यूनिवर्सिटी के द्वारा जो है सेमेस्टर परीक्षा में पहले पेपर जीव विज्ञान में पूछा गया था। तो सभी उत्तर आप तक पहुंचा दिए गए हैं, आप अपने आंसर जो है वो मैच कर दें तथा कमेंट सेशन में ये बताना ना भूलें कि किस विद्यार्थी के कितने प्रश्न जो है वो सही रह रहे हैं। बहुत बहुत बधाई हो आपको, धन्यवाद।